हेलो दोस्तों, क्या आप जायके की सवारी के लिए तैयार हैं? क्या आप ये सोचते हैं कि pav bhaji बनाने के लिए दुनिया भर का सामान, दुनिया भर के मसाले, दुनिया भर की सब्जियों की ज़रूरत होती है? तो आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको ये सिखाएंगे कैसे घर के अंदर डोमेस्टिक यूज़ में रोज़मर्रा में इस्तेमाल होने वाली सब्जियों से, मसालों से आप मार्केट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट pav bhaji बना सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, एक सब्सक्राइब एंड लाइक तो बनता है यार, तो देर किस बात की, शुरू करते हैं फिर। आज हम भाजी बनाने के लिए सिर्फ यही सब्जियों का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमने लिए हैं चार से पाँच बॉयल्ड आलू, मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। बाकी सब्जियों को हम बॉईल करेंगे, उसके लिए हमने लिया है दो से तीन बड़े साइज़ के टोमेटोज़, एक बॉल hari matar और दो मीडियम साइज़ के हमने capsicum को कट कर लिया है। बॉईल करने के लिए हमने प्रेशर कुकर चढ़ा दिया है। अब इसमें ऐड करते हैं हम लोग एक टेबलस्पून ऑयल। अब ऐड करते हैं इसमें वन टीस्पून जीरा। अब इसमें सब्जियां ऐड करना शुरू करते हैं। सबसे पहले ऐड करते हैं इसमें capsicum, hari matar एंड टोमेटोज़ और दस सेकंड तक इन्हें अच्छे से सौते करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हम इसमें हाफ ग्लास वाटर ही ऐड कर रहे हैं और फिर इसका ढक्कन लगा के इसे तीन से चार सीटियां आने तक ढक के छोड़ देते हैं। जब तक इसमें सीटी आ रही है तब तक हम दूसरी तरफ जो हम लोगों ने प्याज लिए थे उसको हम लोग पेस्ट कर लेते हैं। ये हमारा प्याज पिस के रेडी हो चुका है। तो अब हम इकट्ठे कर लेते हैं बाकी सभी मसाले जिसे हम भाजी बनाने जा रहे हैं। इसके लिए आपके सामने सबसे पहले एक कप में प्याज का पेस्ट है। हमने लिया है वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, टू टीस्पून pav bhaji मसाला, टू टीस्पून नमक, एक नींबू का हमने जूस निकाल लिया है और साथ में हमने लिया है ginger garlic का पेस्ट। आप इसे मार्केट से रेडीमेड भी ले सकते हैं, घर पे फ्रेश भी निकाल सकते हैं। और ये हमारी चार सीटी आ चुकी हैं। अब इन्हें बंद कर देते हैं। हमारी सब्जियां सभी बॉईल हो चुकी हैं और बॉईल होने के बाद अब ये ठंडी हो चुकी हैं। अब हम इन्हें ले चल के मिक्सर में ब्लेंड कर लेते हैं। हम ब्लेंड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें जब लास्ट में हमारे पास में capsicum है, अगर वो डायरेक्टली मुंह में आएगा तो उसका टेस्ट हमें पसंद नहीं है। आप चाहें तो इसे यहीं से ब्लेंड करने के बदले स्मैश भी कर सकते हैं। चलिए अब प्रिपेयर करते हैं हम लोग अपनी भाजी। सबसे पहले हम एक पैन में अब बटर को हीट कर लेते हैं। Pav bhaji एक्चुअली बटर की प्रिपरेशन है, तो जितना ज़्यादा बटर इस्तेमाल करेंगे उतना टेस्ट बढ़ के आएगा। लेकिन यहाँ पे आप बटर में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल भी ऐड कर दीजिए, जिससे बटर जो होगा वो बर्न नहीं होगा। ये हीट हो चुका था तो इसमें हमने ऐड करा है onion paste और हम इसे सौते करते हैं जब तक ये पिंकिश ना हो जाए। और अब ये पिंकिश हो चुके हैं तो इसमें ऐड करते हैं हम लोग ginger garlic paste और इसे भी अच्छे से सौते कर लेते हैं। जो बॉयल्ड आलू हमने लिए थे हमने उसे मैश कर लिया है और अब इसमें हम इसे ऐड कर देते हैं।
अब इसमें ऐड करते हैं हम लोग वेजिटेबल प्यूरी जो हमने अभी थोड़ी देर पहले रेडी करी थी। अब ऐड करते हैं इसमें रेड चिली, पाव भाजी मसाला, salt, और इन सबको अब अच्छे से आपस में मिक्स कर लेते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाने के शौकीन हैं तो आप इसमें हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि भाजी का कलर निखर के आ रहा है और अब हम इसे स्मैशर से स्मैश कर लेते हैं, क्योंकि भाजी में अगर किसी भी सब्जी का टेस्ट आए तो अच्छा है, लेकिन अगर वो पीस ही मुंह में आ जाए तो वो शायद बर्दाश्त करने लायक नहीं होता है। और इसे हम तब तक स्मैश करते रहेंगे जब तक सभी सब्जियां पूरी तरीके से स्मैश ना हो जाएं। और अब आप देख सकते हैं कि इसमें कोई भी सब्जी की गुठली नहीं बची है, तो इसमें ऐड करेंगे हम लोग लेमन जूस। तो लीजिए, हमारी भाजी रेडी हो चुकी है। चलिए तब तक हम लोग अपने पाव को भी रेडी कर लेते हैं। पाव बनाने के लिए हमने तवा चढ़ा दिया है, इसे हम बटर में सेकेंगे। और ये देखिए हमारे पाव रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अब इन्हें सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए, तैयार है आपकी स्वादिष्ट पाव भाजी। मार्केट जैसी नहीं, मार्केट से बेटर पाव भाजी, क्योंकि हमने अपने घर पे लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ में इसे तैयार किया है और मैं आपको गारंटी देता हूँ कि इसका टेस्ट मार्केट से कहीं गुना बेटर होगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बनाइएगा और जिसे भी आप खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करेंगे। हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। जल्द ही मिलेंगे दोबारा जायके की सवारी में एक नई रेसिपी के साथ में। नमस्ते।